बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान। बहुत हुआ सम्मान।
भाई साहब नमस्कार। देश में आजकल मतलब लोग खूब बौराए हुए हैं, एकदम फुल मजा ले रहे हैं एकदम। अरे भैया ऐसा मजा और कहाँ है, मतलब कहीं पर डीजे बज रहा है, ढक चिक ढक चिक ढक चिक ढक चिक है, इधर बौरा रहे हैं, कहीं उधर डीजे बज रहा है, कहीं उधर बौरा रहे हैं, उधर उछल रहे हैं, उधर कूद रहे हैं, हैं? इसका boycott चल रहा है, उसका boycott, पता नहीं किसी ने बोल दिया सुनो boycott, अरे boycott ले boycott, है? कहीं वो ब- कपिल शर्मा के शो का boycott है, और कहीं वो शाहरुख खान की पिक्चर का boycott, तो कहीं इसका boycott है, boycott है? कभी वो खाने वाले का <laughs> boycott, कहीं तनिष्क का boycott. भाई साहब देख रहे हैं इतना boycott, और ये boycott करने वाले हैं कौन? ऐसा लगता है कि मतलब ये बड़े जमींदार लोग हैं, है ना। boycott, ये लो जागीर दे दी, boycott, ये लो जागीर, boycott. पाँच पाँच किलो फ्री राशन में गुजारा करने वाले लोग boycott कर रहे हैं, boycott है। अब boycott किसका करते हैं इनको aajtak ये समझ में नहीं आता है, और boycott करने से होता क्या है ये भी समझ में नहीं आया। बस मजा आ रहा है, boycott boycott, डीजे बज रहा है, <laughs> डंके टके डंके टके, ये ओ, हुई, हुई, हुड़। जो मन में आए बक दो, है कोई भी नारा लगाओ, भीड़ में इधर सारे डेढ़ सौ दो सौ पाँच सौ हजार लोग हैं, ये मोटरसाइकिल ड्र, इधर चढ़ा दिया, उसको डरा दिया, उसको धमकाया, फुल मजा आ रहा है भाई। और कितने अच्छे दिन चाहिए, हम्म, यही तो अच्छे दिन हैं। पहले तो कहीं जेसीबी की खुदाई होती थी तो लोग नहीं भीड़ इकट्ठा करके लोग देखने लगते थे, भैया खुदाई हो रही है, आ, क्या चल क्या रहा है, अच्छा। अब तो सरकार ने भैया इससे अच्छे दिन और क्या देंगे कि सरकार ने तो अब बुलडोजर दे दिया है, ड्रर, ये मकान गिर रहा है, डेढ़ सौ लोग देख रहे हैं, अरे वाह डबल मजा। एक तो मतलब बुलडोजर देखने को मिल रहा है, दूसरा मकान गिर रहा है, और तीसरा जिसका मकान गिर रहा है उसको देख करके इनको बड़ी खुशी। सही है भाई, बहुत सही, इनके साथ यही होना चाहिए। हाँ, हर एक आदमी जज बना घूम रहा है, इनके साथ यही होना चाहिए, उनके साथ वही होना चाहिए भाई। अरे बहुत सही, चला बुलडोजर। मतलब सरकार भी खूब फ्री राशन बांट रही है, करना क्या है भाई, डीजे में उछलो, इसका boycott करो भाई, क्योंकि नौकरी है नहीं, भर्ती निकल नहीं रही, पर्चा लीक हो रहे हैं, है? अब बचा क्या युवाओं के पास? तो युवाओं के पास यही डीजे और ये boycott और ये नारे और ये बुलडोजर, अरे मज़ा आ रहा है। तो सरकार फुल मज़ा दे रही है, तो मज़े लूटो भाई, हैं। अच्छा, इसमें भी तमाम कुछ लोग बड़े सीरियस हो जाते हैं, हमें तुमको बड़ी प्रॉब्लम है बुलडोजर से, हाँ भैया हमको भी प्रॉब्लम नहीं है, चलने दो यार, हैं? अपने घर में भी चलवा ले एक दिन बुलडोजर और मजा आ जाए।
अच्छा, ये लोग, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि ये बात नहीं समझते कि इनसे क्या बात कह रहा हूँ। अरे भाई, जो दंगाई हैं, जो लोग नुकसान कर रहे हैं समाज में, दंगा फैला रहे हैं, नफ़रत फैला रहे हैं, हैं, तो हर नफ़रत और दंगाई के खिलाफ खड़े होना एक अच्छे नागरिक का धर्म है। आपका भी होना चाहिए, मेरा भी है। लेकिन ये कहते हैं नहीं भाई साहब वो तो ठीक है, लेकिन तुम वो उनके बारे में कहे ऐसा बोल रहे थे, उनके बारे में नहीं बोला, और ये तो बहुत ऐसे हैं, हैं, और तुम इनके बहुत हितैषी हो। भाई किसी के हितैषी नहीं है, चाहे वो बलात्कार की धमकी देने वाला हो जो बाबा, वो देखो पंद्रह दिन बाद वो पकड़ा गया, पंद्रह दिन से लोग चिल्ला रहे थे तब नहीं पकड़ा, और इधर खट से घटना घटी और ये दंगाई पकड़ लिया कि घर तोड़ दिया गया। तो बस इस बात को कहते हैं कि अगर आप वाकई में बहुत एक्टिव हो, सजग हो, अच्छे नागरिक हो, अच्छी सरकार हो, है, तो पंद्रह दिन से एक बाबा को नहीं पकड़ पा रहे थे, है, और पंद्रह घंटे के अंदर घर तोड़ दिया। तो भाई साहब शक करने वालों को नीयत पे शक होता है। तमाम लोग कहेंगे अच्छा तुम भैया इनके मुल्लों के बड़े हितैषी हो, बड़ा हमदर्द है। तो भैया हमने कब कहा हम किसी के हितैषी हैं, कब कहा? लेकिन इनका मानना ये है कि भाई साहब ये लोग जो कुछ चल रहे हैं ना, करा रहे हैं, इनका जो डीजे बज रहा है, तो ये कहते हैं बस यही वाली बात करो, तुम दूसरी बात क्यों करते हो, है? तुम ये मतलब कोई सच, सच्ची बात क्यों कर देते हो, है? तो बस सच्ची बात करना ही इनको लगता है कि यार ये हिंदू नहीं है। भाई साहब सवेरे चार साढ़े चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके पूजा पाठ करने वाला, धर्म कर्म मानने वाला व्यक्ति, उसको अगर कोई बोल दे कि तुम हिंदू नहीं हो, एक हिंदू ही दूसरे हिंदू को बोल रहा है कि तुम हिंदू नहीं हो, है? तो हमको ये नहीं समझ में आ रहा कि लड़ाई इनकी चल किससे रही है। आपस में हिंदू हिंदू से, अबे तू हिंदू नहीं है और तू हिंदू नहीं है, अबे तुमने ऐसे कैसा कह दिया, तू बुलडोजर का तेरे को बड़ी प्रॉब्लम है, अबे तेरे घर में भी बुलडोजर चलेगा, ये वो, आपस में ही लड़ रहे हैं। इनको आज तक पता ही नहीं कि लड़ना किससे और क्यों लड़ना है। मजा आ रहा है बस, ये तरबूज का ठेला पलटा दिया, तरबूज पिचक गए, सड़क पे घूम रहे हैं, बेचारा एक गरीब आदमी रो रहा है, इनको मजा आ रहा है। किसी बिरयानी का ठेला पलटा दिया ढच से, क्यों पलटाया, उसने क्या किया था, क्या कसूर, इससे लेना देना नहीं, मजा आ रहा है इन लोगों के साथ, यही होना चाहिए। अरे भैया जिन लोगों ने गलत किया है, हाँ, जो लोग गलत करते हैं उनके साथ गलत होना चाहिए, सबके साथ, मतलब कोई भी सबके साथ गलत होना चाहिए। तो ये तो खुद देखो, हम लोग बचपन से, आप लोग भी हैं, गीता पढ़ते होगे, हनुमान चालीसा पढ़ो, रामायण पढ़ो, धर्म की ज्ञान, ज्ञान की बातें, भजन सुनो, सत्संग सुनो, हर जगह आपको अच्छी बातें समझाई जाती हैं। ये बात जो आप लोग हरकत कर रहे हो ये कहीं नहीं सिखाया जाता है, लेकिन यही बात मैं कह दिया, ये देखो, ये इसका असली चेहरा आप समझ में आया है, देख रहे हो कैसी बातें कर रहा है, ये उनका फेवर ले रहा है। अरे भाई साहब किसका फेवर और क्यों लूंगा?
मैं एक देश का नागरिक हूँ, जब कभी भी देश में अस्त व्यस्त चीज़ें कुछ होती हैं, कानून और सिस्टम में कोई खामियां नज़र आती हैं, उन पे बात करता हूँ। आपको भी बात करनी चाहिए। और जो तकलीफ है अगर आपको है तो आप उसका निवारण करो और लोगों के बीच में रखो। जिनको तकलीफ नहीं है वो भी गांव में बैठा हुआ नहीं, इनके साथ ऐसे ही होना चाहिए। भाई क्यों होना चाहिए? तेरे साथ क्या है? तेरे साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। एक दूसरे के दुख में, तकलीफ में, किसी को दर्द हो रहा है उससे इनको मजा आ रहा है। ये तो ना इस धर्म की बात है ना उस धर्म की बात है, ये तो मानवता के खिलाफ है। अरे मनुष्य होना, इंसान होना, उसके नाम पे कलंक है कि कोई किसी के दुख दर्द में, किसी की तकलीफ में, किसी को नुकसान पहुंचा के, किसी को भूखे मार के, किसी का तहस नहस करके और दूसरा आदमी खुश हो रहा है, ये भाई इनके साथ होना चाहिए। अबे उसकी आत्मा से भी इंसान, धर्म तो छोड़ दो, जब इंसान पीड़ित होता है तो कोई भी धर्म का आदमी हो, चाहे इधर का हो उधर, पीड़ित आत्मा से बद्दुआएं निकलती हैं और वो बद्दुआएं आत्मा से निकलती हैं, वो किसी धर्म से नहीं निकलती हैं। और बद्दुआएं किसी का भी तहस नहस करती हैं, समाज में विघटन पैदा करती हैं, देश में तकलीफें पैदा करती हैं। लेकिन हमें क्या चाहिए कि हमारा समाज खुशहाल हो, देश खुशहाल हो। उसके लिए बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं, सिस्टम है, है? जितना हम सिस्टम से चलेंगे देश हमारा है, हमें संभालना है। और बाकी इस तरीके से गियर छोड़ करके गाड़ी चलाए चलो, गाड़ी कहाँ भिड़ रही, कहाँ टूट रही, कहाँ पलट रही है, इससे आप ही को नुकसान होगा। लेकिन भाई साहब समझाने जाओ तो पता चला खुद ही को अभी दस लोग आके गाली देंगे, कहेंगे यार ये बड़ा जो है ये वो चीज़ कर रहा है, है? इसको बड़ा सेकुलर का कीड़ा काटा हुआ है, है? अब सेकुलर का नहीं भाई साहब, देश के हित की बात कर रहा हूँ, समाज के हित की बात कर रहा हूँ। जहाँ पे गलत हो, जो कोई दंगाई फसादी है, है? उसको गुनाह की सज़ा मिलनी चाहिए। कब कह रहे हैं हम? जहां कोई पकड़ा जाए, हम तो कह रहे हैं उसका आधार कार्ड जब तक कर लो, उसको फ्री राशन देना बंद कर दो, है? उसकी जितनी सुविधाएं सब बंद करो, उसको सबक सिखाओ। ये सरकार का काम है। हम अकेले इंडिविजुअल आदमी या हम 150 या 500 भी कहीं मिल जाएं तो हम क्या निर्णय लेने लायक हैं क्या? हम किसी चीज़ करें कि इसके साथ ऐसा करो, वो करो, ऐसा करो, ऐसे हम अगर निर्णय नहीं ले लेंगे तो ऐसे दूसरे लोग भी हैं, वो हमारे ऊपर निर्णय लेंगे। तो बस भैया हो गया कि हम उनका निर्णय लें, वो हमारा निर्णय लें, बस इस निर्णय निर्णय में हो गया बंटा धार। बस अब ज़्यादा क्या बोले। ख्याल रखो भाई सब लोग, हमारा देश खुशहाल रहे, देश के सारे नागरिक अच्छे रहें, देश प्रगति की ओर चले, देश में शांति हो, यही सच्चे दिल से प्रार्थना करता हूँ। बाकी सब लोग अपना ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान, बहुत हुआ सम्मान।